आज की सबसे बड़ी खबर, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी और उसी को लेकर बड़ा अपडेट मिल रहा है। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी के खिलाफ पोस्टर जारी किया है। कट्टर चोर मचाए शोर, इस नाम से ये पोस्टर बीजेपी की तरफ से शेयर किया गया है। बीजेपी ने पोस्टर जारी करते हुए बता दिया है कि कट्टर चोर मचाए शोर, यानी बीजेपी जो बार बार हमलावर रही आम आदमी पार्टी पर, आम आदमी पार्टी के कट्टर ईमानदार वाले नारे पर, ऐसे में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद बीजेपी और ज्यादा हमलावर हो गई है और ये कह रही है कट्टर चोर मचाए शोर। ये वो पोस्टर है जो कि जारी किया गया है बीजेपी की ओर से। और अभी जिस तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं ये चलती रहेंगी, क्योंकि मामला बहुत संगीन है, बहुत बड़ा है। दिल्ली के सिटिंग सीएम की गिरफ्तारी बीती रात हो गई है। प्रेम कुमार जी हमारे साथ में हैं, राहुल लाल जी हमारे साथ में हैं। प्रेम कुमार जी, सिटिंग सीएम के इस तरीके से गिरफ्तार होने पर सवाल बहुत से अब विपक्ष के नेता उठा रहे हैं, लेकिन बीजेपी कह रही है भाई अगर आप भ्रष्टाचार करोगे तो पकड़े जाओगे, चाहे सिटिंग सीएम होते या फिर सीएम नहीं होते।
देखिए, बीजेपी राजनीतिक विरोधी दल है, वो ऐसा कर, करेंगी और ऐसा कहने के लिए, ऐसी परिस्थिति बनाने के लिए ही ये सारी चीजें हुई हैं। और अरविंद केजरीवाल इस मामले में चूंकि कोई दस्तावेजी सबूत अब तक नहीं है ईडी के पास अरविंद केजरीवाल के खिलाफ, जो अप्रूवर है, जो सरकारी गवाह है, वो इलेक्टोरल बॉन्ड से चंदा दे रहा है।
हम्म
ईडी स्वयं सवालों के कटघरे में है कि वो शराब घोटाले में क्या जो मुख्य सरकारी गवाह है उससे वसूली कर रही थी, क्या पूरी मोदी कैबिनेट सवाल सवालों के कटघरे कटघरे में है इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के। इसलिए अब इसके कोई मायने नहीं रह गए हैं कि बीजेपी अरविंद केजरीवाल से क्या कह रही है। ये पूरी मोदी सरकार के लिए बड़ा सवाल है इलेक्टोरल बॉन्ड, और ये अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी वहां से ध्यान हटाने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है ताकि सारा फोकस अरविंद केजरीवाल पर हो जाए। जी
आप कह रहे हैं कि सब कुछ ध्यान हटाने के लिए हो रहा है। इलेक्टोरल बॉन्ड का मुद्दा जो कि उठा, जिसमें ये बात सामने आई कि जो सबसे ज्यादा चुनाव पाने वाला, चुनावी चंदा पाने वाली पार्टी है वो बीजेपी है, और इसीलिए इस खबर से ध्यान भटकाने के लिए ये सब कुछ हो रहा है। आ, कुछ बोलना चाह रहे हैं प्रेम कुमार जी?
जी जी हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये बात नहीं है कि किसको सबसे ज्यादा चंदा मिला, बात यह है कि चंदा लेने के लिए केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल हुआ, दुरुपयोग हुआ और उसके तथ्य, उसके प्रमाण सामने आ रहे हैं, इसलिए मोदी सरकार पर सवाल उठ रहे हैं, इसलिए ईडी पर सवाल उठ रहे हैं।
हम्म हम्म ठीक है, हाँ, यानी आप कह रहे हैं बीजेपी एक्सपोज हो गई थी, इसीलिए ध्यान भटकाने के लिए हो रहा है। आयुष हमारे साथ हैं। आयुष, अभी तस्वीरें क्या हैं, क्योंकि अभी थोड़ी देर बाद आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता है वो सड़कों पर आएंगे। दस बजे का वक्त दिया है गोपाल राय ने, जब सड़कों पर बीजेपी के खिलाफ हल्ला बोला जाएगा। आम आदमी पार्टी ऑफिस के बाहर क्या हलचल?
जी, आम आदमी पार्टी ऑफिस के बाहर इस वक्त हम मौजूद है और जैसा कि आम आदमी पार्टी ने कल रात को ही आह्वान कर दिया था कि सिर्फ दिल्ली ही नहीं पूरे देश में अलग अलग जगहों पर धरना दिया जाएगा अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ, तो आज उसी सिलसिले में आम आदमी पार्टी मुख्यालय के बाहर पुलिस ने भारी बंदोबस्त यहाँ पर लगा दिया है। दिल्ली पुलिस के जवानों ने बैरिकेटिंग कर दी है। इस आम रास्ते को जो यहाँ I T O metro station से आम आदमी पार्टी के मुख्यालय की ओर जाता था, इसको बंद कर दिया गया है और यहीं से ये रास्ता सामने की तरफ से दूसरी तरफ से बैरिकेड लगाकर उसे बंद किया गया है।
आयुष, मैं आपको रोक रही हूं, आयुष मैं आपको रोक रही हूं।
रैपिड एक्शन फोर्स।
वार पलटवार के बीच में कपिल मिश्रा कुछ बोल रहे हैं, सुन लेते हैं।
कि आप केजरीवाल को अरेस्ट कर लोगे लेकिन उसके सोच को अरेस्ट नहीं कर पाओगे आप।
अरविंद केजरीवाल की सोच के ज़्यादातर लोग ऑलरेडी तिहाड़ में ही हैं या देश की अलग अलग जेलों में हैं। इस प्रकार की अपराधी सोच की जगह जेल में ही होती है। और आम आदमी पार्टी जो रवैया अपना रही है वो चोर मचाए शोर, इसके ही रवैया है। उनके किसी भी व्यक्ति को देश की किसी भी अदालत से जमानत मिली नहीं है। और कल का अरविंद केजरीवाल का जो चेहरा उड़ा हुआ था वो ये बताता है कि उनको पता है कि चोर अब कानून के शिकंजे में पकड़ा जा चुका है।
पूरा ऑपोजिशन पार्टी केजरीवाल के साथ है, राहुल गांधी से बात नहीं उनके फैमिली मेंबर से, कैसे
राहुल गांधी भी बेल पर ही बाहर हैं, तो किसी को बेल मिली है किसी को बेल नहीं मिली है। ये सब बैलगाड़ी पर सवार, भ्रष्टाचार की बैलगाड़ी पर सवार एक गठबंधन है जो एक दूसरे को, एक चोर दूसरे चोर को ईमानदार बताने का सर्टिफिकेट देता है। लेकिन जनता इनका सच जान चुकी है और कानून के और न्याय के तराजू पर अब न्याय होगा।
दिल्ली का मुख्यमंत्री जेल के अंदर है तो अब दिल्ली कैसे चलेगी, क्या लगता है?
वो दिल्ली चला भी नहीं रहे थे। दिल्ली आज राहत की सांस ले रही है। दिल्ली के लिए एक खुशी का दिन है और मैं तो सुबह से बाहर हूँ और मैं देख रहा हूँ कि अनजाने लोग भी एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं और खुश हैं कि भ्रष्टाचार और झूठ की जो राजनीति दिल्ली के सिर पर सवार थी उससे मुक्ति मिलने वाली है।
Thank you.
Thank you.
आइए शुरू करिए सर।
कपिल मिश्रा कह रहे हैं कि एक चोर दूसरे चोर को ईमानदार कहता है और दिल्ली आज राहत की सांस ले रही है। राहुल जी, ऐसा है क्या? राहुल जी अनम्यूट कीजिए खुद को।
हाँ, मैं कह रहा हूं रचना जी की दिल्ली राहत की सांस कैसे ले सकती है?
हम्म
दिल्ली की जनता प्रचंड बहुमत से अरविंद केजरीवाल जी को अपना मुख्यमंत्री चुनती है, वो भी एक बार नहीं, बार बार चुना जा रहा है। तो उनकी संख्या काफी भारी संख्या में है। ऐसे स्थिति में ये एक तरह से जनादेश का भी अपमान है।
हम्म
भ्रष्टाचार के नाम पे आप जनादेश का अपमान कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि तमाम भ्रष्टाचार के बड़े बड़े गंभीर आरोप इस समय खुद जो है कि बीजेपी के ऊपर लग रहे हैं। तो हमें तो लग रहा है कि जो उन्होंने एक स्लोगन अभी आम आदमी पार्टी के लिए जारी किया है, उस स्लोगन को अगर कोई पलट के दूसरे खेमे के लिए लग रहा है तो फिर वो स्लोगन बीजेपी के लिए भी जो है कि बिल्कुल वो बीजेपी के लिए ज्यादा सूट बैठ रहा है। तो ये तो ये हो गया कि आप आपके पास तमाम संवैधानिक संस्थाएं हैं, आप उन संस्थाओं का चुनाव से ऐन वक्त के पहले आप उसका दुरुपयोग करने में लगे हुए हैं। इलेक्ट्रल बॉन्ड के पिटारे से जो तमाम तरह की चीजें खुलकर निकल के आ रही हैं, क्या हम लोग ये उम्मीद करें कि ed, C B I, income tax, तमाम एजेंसियां जो है वो केंद्र सरकार के और बीजेपी के बड़े बड़े जो है कि लोगों से वहां उनसे पूछताछ करेगी? ये कभी भी संभव नहीं है। तो ये स, आ, आ, आपने उन एजेंसियों को आप सोच के देखिए कि सोलह मार्च को चुनाव आचार संहिता लागू हो चुका है।
ठीक है, राजनीति से प्रेरित ये पूरी कार्रवाई आप कह रहे हैं, आगे अपडेट भी दर्शकों तक पहुंचाएं।